क्या मसल बिल्डिंग के दौरान मैं सेक्सुअल इंटरकोर्स कर सकता हूं? क्या सेक्स करने से मेरा मसल लॉस हो जाएगा और टेस्टोस्टेरोन लेवल ड्रॉप हो जाएंगे? अगर मैं जिम जा रहा हूं मसल बिल्ड करने तो मुझे हफ्ते में कितनी बार सेक्स करना चाहिए? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो मुझसे पिछले 15 सालों में पूछे गए हैं और आप में से I am sure बहुत सारे लोगों के यही सवाल होंगे, पर क्योंकि हम इसको ओपनली डिस्कस नहीं करते तो आप में से बहुत सारे लोगों को सही आंसर मिल ही नहीं पाता। इसीलिए इन सभी सवालों के अराउंड बहुत सारी मिथ्स और कंफ्यूजन है। मैं आज साइंटिफिक तरीके से सभी सवालों के उत्तर देने का प्रयास करूंगा, इसीलिए वीडियो को पूरा देखिए। सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार, कैसे हो आप सभी लोग? एक नया वीडियो लेके आपके सामने फिर हाजिर हूं और आज के वीडियो का टॉपिक है sex and muscle building. Video शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि वीडियो देखने के बाद बहुत सारे लोगों के मुझसे डिफरेंट थॉट हो सकते हैं, बट अगर आप इस टॉपिक को साइंटिफिक तरीके से समझने की कोशिश करोगे तो आपको पता चलेगा कि जो मैं बोल रहा हूं it makes sense. आइए सबसे पहले यह समझते हैं कि क्या सेक्सुअल इंटरकोर्स करने से मसल लॉस होता है। तो सबसे पहले हम सभी का यह समझना जरूरी है कि सीमेन प्रोडक्शन हमारी बॉडी का एक नेचुरल प्रोसेस है। इसी तरीके से टेस्टिकल्स में सीमेन स्टोरेज का एक निर्धारित समय होता है, उसके बाद उसको रिलीज करना अनिवार्य हो जाता है as per the natural process. पर अगर आप सीमेन को रिलीज नहीं करते हो और फोर्सफुली उसको बॉडी में रोकने की कोशिश करते हो तो या तो वो नेचुरल तरीके से नाइट फॉल के जरिए बॉडी से बाहर आ जाएंगे, अदरवाइज आपके स्पर्म सेल जो है वो डेड होके बॉडी में रीएब्जॉर्ब होंगे। इसके अलावा अगर आप सीमेन को बॉडी में फोर्सफुली होल्ड करते हो तो कुछ मेल्स को सेक्सुअल हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, बट मेजरली अगर आप ऐसा करते हो तो आपके स्ट्रेस लेवल बढ़ जाते हैं। और अगर आप अपने पार्टनर के साथ सेक्सुअली एक्टिव नहीं हो तो हो सकता है कि आपके पार्टनर के स्ट्रेस लेवल भी बढ़ जाएं और इस स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट की वजह से आप अच्छे से अपनी वर्कआउट पे फोकस ना कर पाओ और सही से डाइट ना ले पाओ, और हो सकता है कि आपकी मसल बिल्डिंग की जर्नी इफेक्ट हो। पर सेक्स करने से मसल लॉस नहीं होता, क्योंकि मेल की बॉडी में हर दिन स्पर्म सेल प्रोड्यूस होते हैं और सेक्स के दौरान जो स्पर्म सेल आप रिलीज करते हो वो बॉडी रिप्रोड्यूस कर लेती है और ये नेचुरल प्रोसेस जो है वो चलता रहता है। तो इसीलिए आपका मसल किसी भी तरीके से सेक्स करने से हैम्पर नहीं होता। और जिन लोगों को ये लगता है कि सेक्स करने से उनके टेस्टोस्टेरोन लेवल ड्रॉप हो जाएंगे, उनका ये समझना जरूरी है कि टेस्टोस्टेरोन एंड स्पर्म सेल ये दोनों अलग अलग है, बिल्कुल अलग चीजें हैं। बट यस, स्पर्म प्रोडक्शन के लिए टेस्टोस्टेरोन काम आता है, पर स्पर्म सेल रिलीज करने से टेस्टोस्टेरोन लेवल ड्रॉप हो जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सेम टाइम उन लोगों के लिए जिनको ये लगता है कि अगर वो इजैकुलेट नहीं करेंगे तो उनके टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत बढ़ जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता। बहुत सारी स्टडीज में ये प्रूव हो चुका है कि अगर आप इजैकुलेट नहीं करते हो तो एक हफ्ते तक आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल थोड़े बढ़ते हैं, बट उसके बाद वो फिर नॉर्मल पे आ जाते हैं। तो जो लोग इजैकुलेट नहीं करते और उनको लगता है कि उनके टेस्टोस्टेरोन लेवल आसमान छू जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता। बल्कि बहुत सारे लोगों को तो ये लगता है कि उनकी सेक्सुअल डिजायर ज्यादा है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। तो उनको बता दूं कि अगर आपकी सेक्सुअल डिजायर अच्छी है तो ये दर्शाता है कि आपके लिबिडो लेवल अच्छे हैं, आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल अच्छा है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। और अगर आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल अच्छे हैं तो आपके लिए मसल बिल्ड करना आसान होगा, अगर आपका वर्कआउट अच्छा रहा, डाइट अच्छी रही और आपके सप्लीमेंट ऑन पॉइंट हुए। और सप्लीमेंट बाय करने के लिए अभी जाओ 2x nutrition की वेबसाइट पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आपको लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करो, क्योंकि हमारी न्यू ईयर की बिगेस्ट एवर सेल लाइव है, जिसमें पूरी वेबसाइट पे हर सप्लीमेंट पे आपको मिलेगा 20% डिस्काउंट, साथ में फ्री शिपिंग। और इतना ही नहीं, आपको 6600 रुपए के फ्री गिफ्ट्स भी मिलेंगे हमारी तरफ से, जिसमें है शेकर, टी शर्ट और मेरी favourite road to muscle building e book. इसीलिए जल्दी खरीदो, क्योंकि ये जो सेल है वो तब तक ही लाइव रहेगी जब तक कि हमारे पास स्टॉक है। और हर सप्लीमेंट पे मेरी गारंटी है, क्योंकि ये मेरे खुद का ब्रांड है। आइए अब बात करते हैं उन लोगों की जिनको ये लगता है कि सेक्स के दौरान इजैकुलेशन से उनकी बॉडी से बहुत सारे न्यूट्रिएंट जो है वो निकल जाते हैं। उनको मैं ये बताना चाहता हूं कि जो माइक्रोन्यूट्रिएंट एंड अमीनोज सीमेन के थ्रू आपकी बॉडी से बाहर आते हैं, उनका उतना ज्यादा सिग्निफिकेंट अमाउंट होता ही नहीं है जिससे कि आपकी मसल बिल्डिंग पे किसी भी तरीके का नेगेटिव इंपैक्ट पड़े। और आप सभी लोग ये भी समझो कि जो न्यूट्रिएंट ऑलरेडी इस्तेमाल हो चुके हैं सीमेन प्रोडक्शन के लिए, आप उसको दोबारा इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, मींस आप उसको रिवर्स नहीं कर पाओगे फॉर मसल बिल्डिंग। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपकी डाइट अच्छी होनी चाहिए सो that आपको पर्याप्त मात्रा में डेली बेसिस में न्यूट्रिएंट मिलते रहें। पर यह निश्चित है कि सेक्सुअल एक्टिविटी करने से आपको मसल ग्रो करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पर सेम टाइम मसल बिल्डिंग के लिए जितना फोकस आपको जिम के अंदर चाहिए उतना ही फोकस आपको जिम के बाहर भी रखना होता है। आप किसी भी चीज को लेके एडिक्टेड और ऑब्सेस्ड नहीं हो सकते, क्योंकि एक्सट्रीम केसेस में अगर आप बहुत ज्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो या फिर आप हर टाइम उसके बारे में सोचते रहते हो तो हो सकता है कि आपका फोकस जो है वो लूज हो, जिसकी वजह से आपको गोल अचीव करने में परेशानी आएगी। तो अगर बात करें कि सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होने की वजह से आपको मसल बिल्ड करने में दिक्कत आएगी, तो इसकी कोई भी साइंटिफिक बैकिंग नहीं है। पर अगर साइकोलॉजिकल इशू की वजह से आपका फोकस हिला तो मे बी आपको प्रॉब्लम आ सकती है। अब आप में से जितने लोगों का यह सवाल है कि सेक्सुअल इंटरकोर्स हफ्ते में कितनी बार करना चाहिए, इसका कोई भी कॉन्क्रीट आंसर नहीं है, क्योंकि ये वेरी करता है पर्सन टू पर्सन, एज हम सब की बायोलॉजिकल नीड जो है वो डिफरेंट होती है। एज सेक्स जो है वो रिप्रोडक्शन के साथ साथ प्लेजर और एंजॉयमेंट के लिए किया जाता है, तो अगर आपका और आपके पार्टनर का कंसेंट है और आप एक दूसरे की सेक्सुअल नीड फुलफिल कर पा रहे हो तो ये आप दोनों पे निर्भर करता है कि आपको उसकी फ्रीक्वेंसी वीकली कितनी रखनी है। फ्रीक्वेंसी के साथ साथ आप में से बहुत सारे लोगों का यह सवाल हो सकता है कि क्या जिम जाने से पहले सेक्स कर सकते हैं। उन सभी लोगों को मैं एक ओवरऑल व्यू पॉइंट दे देता हूं। अगर आप बिफोर बेड टाइम करते हो तो आपको साउंड स्लीप आती है, क्योंकि सेक्सुअल एक्टिविटी करने के बाद आप रिलैक्स फील करते हो और साउंड स्लीप की वजह से आपकी रिकवरी जो है वो बेहतर हो जाती है। पर इसका यह मतलब नहीं है कि आप डे टाइम में नहीं कर सकते। फिजिकल एक्टिविटी और सेक्सुअल एक्टिविटी दोनों के बीच में कम से कम 1.5 से 2 घंटे का गैप रखना है, क्योंकि 1.5 से 2 घंटे में आपकी बॉडी फिजिकल एक्टिविटी करने के लिए रेडी हो जाती है। बस आपको अपने आप को हाइड्रेटेड करना है, एक अच्छी सी मील लेनी है।
पर सेम टाइम आपको अपने आप को मेंटली तैयार करना पड़ेगा अपने वर्कआउट सेशन के लिए, क्योंकि it's more psychological. अगर आप सभी लोग इस विषय में मेरी राय जानना चाहते हैं तो मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि टिल the time आपके गोल क्लियर है और उस गोल को लेके आप फोकस्ड हो और उसके अराउंड में जितनी भी एक्टिविटीज हैं, वो चाहे सेक्सुअल एक्टिविटी क्यों ना हो, उनमें बैलेंस्ड बना के चल रहे हैं, तो आपको मसल बिल्ड करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पर सेम टाइम एज हम सभी लोगों को पता है कि excess of everything is bad, तो इसीलिए सेक्सुअल एक्टिविटी के बारे में भी ऑब्सेस्ड ना हो और पूरे दिन इसके बारे में ना सोचें। I hope ऊपर पूरी वीडियो में मैं आप सभी लोगों के सेक्स और मसल बिल्डिंग से रिलेटेड सभी सवालों के उत्तर दे पाया हूं। बट अगर अभी भी किसी का सवाल रह गया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, क्योंकि मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। सो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूं ये वीडियो आपको हर वीडियो की तरह पसंद आएगा और जब भी आपको कोई वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस करें और इस चैनल को अपनी फ्रेंड्स फैमिलीज के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि हम बनने जा रहे हैं 50 लाख सब्सक्राइबर फैमिली। मैं इसी तरह कंटेंट बनाता रहूंगा, आप सब लोगों के समक्ष आता रहूंगा। टिल then good bye, नमस्ते।